नमस्कार फरीदाबाद। अभी कुछ ही देर पहले जो है फरीदाबाद के जिला उपायुक्त के द्वारा मार्केटों को खोले जाने के आदेश आए हैं और इस वक्त हमारे साथ मार्केट एक नंबर मार्केट के व्यापार मंडल के प्रधान हैं जगदीश भाटिया जी, इनसे बात करेंगे। थोड़ा सा आगे आ जाइए। भाटिया जी, आज डीसी साहब ने ऑर्डर किए हैं, क्या ऑर्डर हैं? आपने इसके लिए संघर्ष भी किया था।
इसके लिए ऐसा है कि हमने आज से आठ दस दिन पहले एक मीटिंग रखी थी डी साहब के साथ, अपना नगर निगम कमिश्नर के साथ। उसमें ये हमने सुझाव दिए थे, उन्होंने हमसे सुझाव मांगा था कि मार्केट कैसे खोली जाए। तो उनके सुझाव के हिसाब से हमने बताया था एक दिन दाएँ बाग खोली जाए, एक दिन बाएँ दुकान खोली जाए और ऑड इवन का इस्तेमाल किया जाए। तो इसके लिए आज मैं माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी का, किशन पाल गुर्जर जी का, केंद्रीय मंत्री, स्थानीय विधायकों का और डी साहब का धन्यवाद करता हूँ, जिन्होंने व्यापारियों की मांग पर एक दिन नगर निगम इलाके में एक दिन राइट एक दिन लेफ्ट का सुझाव मान लिया है। वो कल से सुबह बाजार खोले जाएंगे। और जो हुड्डा का इलाका है, हुड्डा में दुकानें, वो ऑड ऑन इवन का तरीके से दुकानें खोली जाएंगी।
भाटिया साहब, जिस तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग की बात है, इस इसको किस तरह से जो है दुकानदार लागू करेंगे?
मैंने हर दुकानदार से एक मांग भी रख रहा हूँ और अपील भी कर रहा हूँ कि अपनी दुकानों के अंदर अंदर से बाहर माल कोई सड़क पे ना रखें, सैनिटाइज़र का इंतजाम करें, मास्क पहन के रखें, ताकि आपकी दुकान के आगे बाल माल पड़ा होगा तो ग्राहकों की भीड़ लगेगी। भीड़ बिल्कुल नहीं लगनी चाहिए। और ग्राहकों से भी अपील कर रहा हूँ ताकि ज़्यादा रश ना करें कि अब बाज़ार आपके लिए खुल गए हैं, आप आज सामान नहीं कल ले सकते हो, कल नहीं परसों ले सकते हो, कि बाज़ार बंद नहीं होंगे। सुबह नौ बजे से लेकर शाम को छः बजे तक टाइम दिया गया सरकार ने, खूब खुला टाइम है, आपके लिए कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और बाज़ार में रश बिल्कुल ना करें, अगर रश ज़्यादा करोगे तो ये बाज़ार फिर दोबारा बंद किए जा सकते हैं। इसलिए मैं आपसे बार बार अपील कर रहा हूँ कि अपना और अपने बच्चों का और अपने एम्प्लॉयज़ का ध्यान रखें।
सुबह आप खुद भी मार्केट में आएंगे?
बिल्कुल, मैं मार्केट में चक्कर लगाऊंगा और सारे दुकानदार से अपील करूंगा ताकि ये बाज़ारों का ज़्यादा रश ना करने दें कभी कहीं भी, भी।
ठीक है, तो हमारे साथ जगदीश भाटिया जी थे, व्यापार मंडल के प्रधान हैं और इन्होंने बताया, आपको बता दें कि जिस तरीके से ये एक नंबर मार्केट है, यहाँ पर कल इस साइड की दुकानें खुलेंगी जो मेरे अभी लेफ्ट हैंड में है और परसों राइट साइड की। तो आपको बता दें कि लगातार जिस तरीके से लॉकडाउन लगा हुआ था, मार्केटें बंद थी, लोग माना जा सकता है कि कल भारी भीड़ हो सकती है, लेकिन हम भी लोगों से अपील करेंगे कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और दूरी बनाकर रखें ताकि फरीदाबाद में जो कोरोना के मामले हैं, महामारी के मामले और आगे ना बढ़ सकें। टुडे एक्सप्रेस के लिए मैं अजय वर्मा।